राधे राधे मित्रो जैश्री कृष्णा आज में सुनाऊंगी देवशेनी एकादशी की वरत कता एक बार युधिस्टिव ने भगवान श्री कृष्ण से असार शुक्ले एकादशी के वरत की विधी और महत्त के बारे में बताने का अनुरोथ किया तब भगवान श्री कृ उसे नरक में स्थान मिलता है ब्रह्मा देव ने नारज जी को इस वरत के महत्तों को बताया था और विधी को बताया था वह तुमसे मैं कहता हूं इसकी कथा कुछ इस प्रकार से है कथा के अनुसार एक समय में एक महान राजा मान दाता थे जो बहुत ही दयालू, धार्मिक प्रतापी और सत्यवादी थे, वे अपनी प्रजा की संतान की तरह सेवा करते थे, उनके सुख और दुख का ध्यान रखते थे, उनके राजी में सभी खुशाल थे, एक बार ऐसा समय आया कि लगातार तीन साल तक पारिश नहीं हुई, जिसके कारण फसले बरबाद हो गई और अकाल पड़ गया, उनकी प्रजा तरही तरही करने लगी, एक दिन प्रजा ने राजा से घुहार लगाई कि आप इस इस्तिती से बाहर आने का कोई उपाय ढूंडिये, तब राजा मान दाता भी परिशान हो गये, उनसे ये देखा नहीं गया, और वे सेना के साथ करते रहे और जंगल में यहां वहां घूमते रहे, तब जाके कुछ समय के बाद ब्रह्मा जी के पुद्र अंगीरा रिशी के आश्रम के पास पहुचे, वे आश्रम के अंदर गए और अंगीरा रिशी को प्रणाम किया, इस अंगीरा रिशी ने उन्हें बताया, उनसे अकाल के कारण उनकी प्रजा परिशान है, अन्न का संकट उत्पन हो गया है, चारो ओर हाहाकार मचा हुआ है, बारिशना होने से यह इस्तिती पैदा हो गई है, इस संकट से निपटने का कोई मार्ग बताई, इस पर अंगीरा रिशी ने कहा कि आपको असाड शुकले का दशी का वरत विधी विधान से करना चाहिए, जिसमें भगवान विश्न की पूजा करनी चाहिए, अंगीरा रिशी ने कहा कि इस वरत के करने से भगवान विश्न प्रसन्न होंगे और आपकी मनोकामना पूरी करेंगे, आपके अरजित पुन्ने से राज्य में बारिश होगी और अन्न का संकट दूर हो जाएगा प्रजा फिर से खुशाल हो जाएगी जो इस फ्रत को करता है उसके संकट दूर होते हैं और उसे सिद्धियों की प्राप्ति होती है बोल ये श्री हरी विश्णू कीजे राधे राधे